व्यवस्ता विवरन अध्याय सत्रह तु अपने परमिश्वर यहवा के लिए कोई बैल वा भेडबकरी बली न करना, जिसमें दोश वा किसी प्रकार की खोट हो, क्योंकि ऐसा करना तेरे परमिश्वर यहवा के समीप गुरुनी थे, जो बसती है, तेरा परमिश्वर यहवा तुझे देता है, यदि उसमें से किस कोई पुरुष वा स्त्री ऐसी पाई जाए, जिसने तेरा परमिश्वर यहवा की वाचा तोड़ कर ऐसा काम किया हो, जो उसकी दुरुष्टी में बुरा है, अर्थात मेरी आग्या उलंगन करके, पराए देवताओं की, वा सुरिय, वा चंद्रमा, वा आकाश के गन में से किसी की उपासना की हो, वा उनको दंडवत किया हो, और यह बात तुझे बतलाई जाए, और तेरे सुनने में आए, तब भली भाती पूच पाश करना, और यदि यह बात सच्छेरे, कि इसरायल में ऐसा ग्रुनित कर्म किया गया है, तो जिस त्री वा पुरुष ने ऐसा ब जाए, जो प्रांदंड के योगठेरे, वह एक ही की साक्षी से न मार डाला जाए, किन्तु दो वा तीन मनुशों की साक्षी से मार डाला जाए, उसके मार डालने के लिए सबसे पहले साक्षियों के हाथ और उनके बाद और सब लोगों के हाथ उस पर उठे, किसी रिती से ऐसी बुराई को अपने मद्ध में से दूर करना। यदी तेरी बस्तियों के भीतर कोई जगडे की बात हो, अथात आपस के खून वा विवाद वा मारपिट का कोई मुकदमा उठे और उसका न्याय करना तेरे लिए कठिन जान पड़े, तो उस थान को जाकर जो तेरा परमिश्वर यहोवा चून लेगा, लेविय याजकों के पास और उन दिनों के नाईयों के पास जाकर पूच पाच करना कि वे तुझको न्याय की बाते बतलाएं। और न्याय की जैसी बात उस थान के लोग जो यहोवा चून लेगा, तुझे उसी के अनुसार करना और जो व्यवस्ता वे तुझे दे उसी के अनुसार चलने के चवकसी करना। विवस्ता की जो बाते वे तुझे बताए और नयाई की जो बाते वे तुझे कहे उसी के अनुशार करना जो बाते वे तुझे को बताए उससे दहिनाए वबाए नमुडना और जो मनुश्य अभिमान करके उस याजक की जो वहां तेरे परमिश्वर यहवा की सेवा टहल करने को उपस्तित रहेगा नमाने वहां उस नयाई की न सुने तो वहां मनुश्य मार डाला जाए इस प्रकार तुझे इसरायल में से ऐसी बुराई को दूर कर देना इससे सब ल परमिश्वर यहवा तुझे देता है और उसका अधिकारी हो और उसमें बसकर कहने लगे कि चारो और की सब जातियों की नाई मैं भी अपने उपर राजा ठहराऊंगा तब जिसको तेरा परमिश्वर यहवा चून ले अवश्य उसी को राजा ठहराना अपने भाईयों ही म तो तेरा भाई न हो तू अपने उपर अधिकारी नहीं ठहरा सकता है और वह बहुत गोडे न रखे और न इस मंसा से अपनी प्रजा के लोगों को मिश्वर में भेजे कि उसके पास बहुत से गोडे हो जाए क्योंकि यहवा ने तुझ से कहा है कि तुम उस मार्ग से फिर क अपना सोना रूपा बहुत बढ़ा है और जब वह राजगदी पर विराजमान हो तब इसी व्यवस्ता की पुस्तक जो लेवी याजकों के पास रहेगी उसकी एक नकल अपने लिए कर ले और वह उसे अपने पास रखे और अपने जीवन भर उसको पढ़ा करे जिससे वह परमेश्वर यहवा का भय मानना और व्यवस्ता और विधियों की सारी बातों को मानने में चोकसी करना सीखें जिससे वह अपने मन में घमंड करके और अपने भायों को तुछन न जाने और न इन आग्यावस से तो दहने मुड़े और न बाये जिससे कि वह और उसके वंश के लोग इस्राइलियों के मध्ध बहुत दिनों तक राज करते रहें